जनता के साथ मारपीट कर कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं भाजपा के नेता भावना पांडे। देहरादून, वरिष्ठ राज्य आंदोलनकारी, प्रसिद्ध जनसेवी एवं जनता कैबिनेट पार्टी जेसीपी की केंद्रीय अध्यक्ष भावना पांडे ने कैबिनेट मंत्री मामले को लेकर एक बार फिर भाजपा पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि भाजपा के नेता तानाशाह तो हैं ही, लेकिन अब वे गुंडागर्दी पर भी उतर आए हैं। जेसीपी अध्यक्ष भावना पांडे ने उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल द्वारा बीच सड़क युवक से मारपीट किए जाने पर रोष जताते हुए इस घटना की कड़ी निंदा की है। उन्होंने बीजेपी पर बड़ा हमला बोलते हुए कहा कि इस घटना के बाद भाजपा के नेताओं का असली चेहरा जनता के सामने आ गया है। उन्होंने कहा कि सरकार पहले तो अपने हक की आवाज उठाने वाले मासूम लोगों को पुलिस के डंडों से पिटवाती थी, किंतु अब सरकार के कैबिनेट मंत्री खुद सड़क पर उतरकर ये काम कर रहे हैं। जन समस्याओं को सुनने व उन्हें दूर करने की बजाय भाजपा के मंत्री जनता की पिटाई कर रहे हैं। जनसेवी भावना पांडे ने वित्त मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल द्वारा बीच सड़क पर युवक की पिटाई किए जाने को सीधे आम आदमी पर सत्ता का हमला बताया है। उन्होंने कहा कि यह घटना लोकतंत्र के लिए एक बदनुमा दाग है, जहां सत्तारूढ़ दल के मंत्री आम जनता को कीड़े मकोड़े की तरह समझते हैं। घटना पर प्रतिक्रिया देते हुए उन्होंने कहा कि चुने हुए जनप्रतिनिधियों को इस तरह के कृत्य किसी भी सूरत में शोभा नहीं देते। जेसीपी मुखिया भावना पांडे ने कहा कि प्रेमचंद्र अग्रवाल कोई सड़क छाप या एरे गेरे व्यक्ति नहीं है, वह विधानसभा अध्यक्ष जैसे गरिमा में पद पर रह चुके हैं, संसदीय कार्य मंत्री रह चुके हैं और वर्तमान में शहरी विकास व वित्त मंत्री हैं। ऐसे में उनसे समाज के एक जिम्मेदार सुलझे हुए और परिपक्व बर्ताव की अपेक्षा की जाती है। उन्होंने मुख्यमंत्री धामी से कार्रवाई की मांग करते हुए दोषी मंत्री प्रेमचंद्र अग्रवाल को तत्काल बर्खास्त करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि जिनके कंधों पर राज्य की कानून व्यवस्था की जिम्मेदारी है, जब वही आम जनता के साथ मारपीट कर कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं, तो प्रदेश में कानून का राज कैसे रहेगा। कैबिनेट मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल द्वारा की गई इस शर्मनाक करतूत ने भारतीय जनता पार्टी की असलियत को सबके सामने उजागर कर दिया है।